नमस्कार दोस्तों, ToThePoint में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 या इसको हम नई शिक्षा नीति के नाम से भी जानते हैं। अगर हम डिटेल में बात करें कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 कब और कैसे बनी, तो हमें पता है 14 जुलाई 1964 को कोठारी आयोग का गठन हो चुका था और कोठारी आयोग ने अपनी रिपोर्ट सरकार के सामने 29 जून उन्नीस को प्रस्तुत की। अब आयोग ने अपने कुछ सुझाव दिए होंगे। आयोग के सुझावों के आधार पर सरकार एक शैक्षिक नीति तैयार करेगी। तो आयोग में थोड़े बहुत संशोधनों के बाद आयोग के सुझावों के आधार पर सरकार ने 24 जुलाई 1968 को स्वतंत्र भारत की पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा की और इस समय हमारी प्रधानमंत्री थी श्रीमती इंदिरा गांधी। रिपोर्ट यानी कि शैक्षिक नीति सही से लागू भी नहीं हो पाई थी कि केंद्र में मार्च 1977 में जनता दल की सरकार बन गई, यानी कि हमारे प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई बन गए। ठीक है, अब नई सरकार आई है तो इस सरकार में एक नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति का निर्माण हुआ जिसे उन्नीस सौ उनहत्तर में घोषित कर दिया गया। ये शिक्षा नीति भी लागू नहीं हो पाई कि केंद्र में फिर से सत्ता परिवर्तन हुआ और दोबारा से कांग्रेस सत्ता में आ गई, यानी कि दोबारा से हमारी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी बन गई। अब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी है तो इंदिरा गांधी ने फिर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 को जो बनाई थी, ठीक है, इंदिरा गांधी ने फिर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 को लागू करने पर जोर दिया। इसी समय क्या हुआ कि इंदिरा गांधी की हत्या कर दी गई 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को। इसके बाद राजीव गांधी को प्रधानमंत्री बनाया गया। तब राजीव गांधी ने नई शिक्षा नीति को संसद में पेश किया, यानी कि राजीव गांधी के समय जो हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 थी वो प्रस्तुत हो पाई, इसीलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति ये बन गई 1986। राजीव गांधी ने नई शिक्षा नीति को संसद में पेश किया और पारित होने के बाद मई 1986 में इसे प्रकाशित किया गया। इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 पहली नीति थी जिसमें नीति के साथ साथ उसको पूरा करने की योजना भी प्रस्तुत की गई थी। आयोग बने थे जिसे कोठारी आयोग है, ठीक है। कोठारी आयोग ने अपने सुझाव तो दिए थे, लेकिन शैक्षिक नीति जो सुझाव थे वो किस तरह से लागू होंगे उनकी कार्य योजना तैयार नहीं की थी। लेकिन राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 पहली नीति थी जिसमें नीति के साथ साथ उसको पूरा करने की योजना भी प्रस्तुत की गई थी, कार्य योजना भी प्रस्तुत की गई थी, ठीक है। अब राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के मूल तत्व, मूल बातें क्या थी, fundamental elements of national education policy, क्योंकि रिपोर्ट तो बहुत लंबी थी तो इसमें जो मूल बातें थी उनकी हम बात करेंगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की मूल बातें इस प्रकार हैं। सबसे पहले क्या है कि ten plus two plus three शिक्षा संरचना को लागू किया जाए, जो कि हम अभी भी देखते हैं, ठीक है। कक्षा 10, उसके बाद 12 यानी कि इंटरमीडिएट, उसके बाद स्नातक। प्राथमिक शिक्षा छः से चौदह आयु वर्ग निःशुल्क और अनिवार्य कराई जाएगी, ठीक है। जो प्राथमिक शिक्षा है छः से चौदह आयु वर्ग की वो निःशुल्क और अनिवार्य कराई जाएगी। इसके अलावा अगली महत्वपूर्ण बात क्या है कि शिक्षा को समाज के निचले तबके तक पहुंचाया जाएगी। जन जन तक की शिक्षा पर जोर दिया गया, शिक्षा व्यवस्था हर व्यक्ति तक पहुंचनी चाहिए। इसके अलावा स्त्री शिक्षा को प्रोत्साहित किया जाएगा और उनके लिए छात्रवृत्तियों की व्यवस्था की जाएगी। नेक्स्ट क्या है कि तकनीकी शिक्षा पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। इस समय तकनीकी शिक्षा पर विशेष जोर देने की बात कही, क्योंकि दुनिया के अन्य देशों में जो टेक्नोलॉजी थी वो बढ़ रही थी, लेकिन इंडिया में टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा नहीं थी। तो तकनीकी शिक्षा पर विशेष दिया, ध्यान दिया जाए और शिक्षकों के प्रशिक्षण पर जोर दिया जाए, यानी कि जो कंप्यूटर वगैरह आएंगे तो उनको टीचरों को प्रशिक्षित किया जाए, ठीक है, उनको चलाने के लिए। नेक्स्ट है शिक्षा पर राष्ट्रीय आय का जो बजट है, हमारी टोटल इनकम है, राष्ट्रीय आय का छः परसेंट व्यय किया जाएगा, ऐसा निर्धारित किया गया था, लेकिन अभी तक जो है लगभग चार परसेंट ही व्यय किया जा रहा है। इसके अलावा गणित तथा वैज्ञानिक विषयों की शिक्षा के लिए आधुनिक उपकरणों की व्यवस्था की जाएगी। अब अगली महत्वपूर्ण बात क्या थी कि गणित तथा वैज्ञानिक विषयों की शिक्षा के लिए आधुनिक उपकरणों की व्यवस्था की जाएगी, ठीक है, नए नए संसाधन विद्यालयों में लाए जाएंगे। इसके अलावा प्रौढ़ शिक्षा और अल्पसंख्यकों की शिक्षा की व्यवस्था की जाएगी। नवोदय विद्यालयों के खोलने का सुझाव भी दिया गया था राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में, ठीक है। अब इसमें जो हमारा मूल दस्तावेज था वो बहुत ही विस्तृत था, ठीक है, बारह भागों में विभाजित था, जिनको आप पढ़ सकते हैं, हमने लिख दिया है, ठीक है। पहले में था खंड एक में कि शिक्षा नीति की प्रस्तावना के बारे में बताया गया था, दूसरे में भूमिका, किस तरह की शिक्षा व्यवस्था रहेगी, तीसरे में शिक्षा नीति की प्रणाली, ठीक है, कार्य योजना किस तरह से चलेगी, चौथे में समानता के लिए शिक्षा, शिक्षा ऐसी होगी जो सभी के लिए जोर देगी, ठीक है, जन जन की शिक्षा पर जोर देगी। इसके अलावा शिक्षा का विभिन्न स्तरों में विभाजन, ten plus two plus three, ठीक है, प्राथमिक माध्यमिक जो है सब अलग अलग स्तरों में विभाजित की जाएगी। नेक्स्ट है तकनीकी और प्रबंध शिक्षा, तकनीकी शिक्षा पर जोर दिया गया, किस तरह से मैनेजमेंट होगा उसका, ठीक है, तो ये खंड छः में वर्णित था। खंड सात में शिक्षा व्यवस्था का क्रियान्वयन, ये आप सब पढ़ सकते हैं। इसके बाद जो कार्य योजना प्रस्तुत की गई थी वो 24 खंडों में विभाजित थी, ठीक है। शिक्षा नीति की कार्य योजना 24 खंडों में विभाजित थी <coughs> जो कि हमने यहाँ पर लिख दिए हैं। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है कि खंड दो में बताया गया था प्राथमिक शिक्षा और ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड। तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की हम बात करते हैं। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, इस योजना में कहा गया कि प्रत्येक प्राथमिक विद्यालय में कम से कम दो कमरे, जो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड था, ब्लैक बोर्ड योजना थी, इसमें एक विद्यालय में कम से कम दो बड़े कमरे और एक बरामदा होगा, इसी और एक टीचर, ठीक है।
कम से कम दो बड़े कमरे, एक बरामदा और शौचालयों की पर्याप्त व्यवस्था की जाएगी। इसके साथ ही कम से कम दो शिक्षक होंगे, ठीक है, दो कमरे, एक बरामदा और दो शिक्षक। ये आपको याद रखनी है क्योंकि जब संशोधित शिक्षा नीति आएगी उन्नीस सौ बानवे, तब इसमें संशोधन किया गया था, जिसमें जहाँ तक संभव हो एक महिला अध्यापिका हो, ठीक है, अगर संभव हो, क्योंकि उस समय महिला साक्षरता कम थी, महिला अध्यापिकाएँ कम थीं। इसके अलावा विद्यालय में ब्लैक बोर्ड, नक्शे, खिलौनों, चार्टों तथा फर्नीचर आदि की उचित व्यवस्था की जाए। इसके बाद राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी का मूल्यांकन करते हैं तो सबसे पहले गुणों की बात करें कि इस शिक्षा नीति में सुझावों के साथ साथ कार्य योजना भी प्रस्तुत की गई, ठीक है, गुण ये हो जाएगा क्योंकि जब तक हम कार्य योजना नहीं प्रस्तुत करेंगे शैक्षिक नीति किस तरह से लागू की जाएगी ये इसमें बताया गया, तो अच्छी बात है। नेक्स्ट है ten plus two plus three शिक्षा संरचना को पूरे देश में अनिवार्य रूप से लागू कराने पर जोर दिया गया, ठीक है, ये भी इसका एक मेरिट है। इसके अलावा शिक्षा को विशेष महत्व दिया गया, यानी कि राष्ट्रीय आय का छः परसेंट खर्च करने को कहा गया, शिक्षा को इतना ज़्यादा महत्व दिया गया। नेक्स्ट गुण क्या है कि शिक्षा के प्रसार पर जोर और ब्लैक बोर्ड योजना की शुरुआत की गई, जिसमें जो है विद्यालय में दो कमरे, ठीक है, एक बरामदा और दो शिक्षक, इसके अलावा शौचालयों की पर्याप्त व्यवस्था। नेक्स्ट है छः से चौदह आयु वर्ग के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा पर जोर दिया गया, ठीक है। इसके अलावा स्त्री शिक्षा, प्रौढ़ शिक्षा, अल्पसंख्यकों की शिक्षा पर विशेष ध्यान दिया गया और उन पर जोर देने की बात कही गई। दोषों में हम क्या बात करते हैं कि ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना में बनाए गए जो भवन थे, ठीक है, दो बड़े कमरे और बरामदा जो भवन थे वो बहुत ही नीची किस्म के थे, ठीक है, निम्न क्वालिटी के थे, घटिया क्वालिटी के थे। दूसरा दोष क्या है कि छः परसेंट बजट खर्च करने का सुझाव तो दिया गया, परंतु अभी तक हम देखते हैं इतना हो नहीं पाया, यानी कि अभी तक केवल चार परसेंट ही शिक्षा पर बजट खर्च किया जा रहा है, राष्ट्रीय आय का अभी तक केवल चार परसेंट ही खर्च किया जा रहा है। इस शिक्षा नीति में आंतरिक मूल्यांकन को बढ़ावा दिया गया था। ये कहा गया था कि जो टीचर पढ़ाते हैं, ठीक है, वो ही मूल्यांकन करेंगे, लेकिन जो टीचर पढ़ाते हैं वही मूल्यांकन करते हैं, तो इससे शोषण को बढ़ावा बढ़ावा मिलता है, शोषण को, ठीक है, क्योंकि टीचर कहेंगे कि आप ऐसा काम करो नहीं तो हम आपको कम नंबर देंगे। इस शिक्षा नीति में आंतरिक मूल्यांकन को बढ़ावा दिया गया, जिससे छात्रों के शोषण को बढ़ावा मिला। इसी में आपका एक पॉइंट आता है कि संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे इसी से जुड़ी है, तो उसी की बात भी हम कर लेते हैं। रिवाइज्ड National education policy, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की समीक्षा करने के लिए, क्योंकि शिक्षा नीति में कहा गया था कि समय समय पर इसमें संशोधन भी किए जाएंगे, तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की समीक्षा करने के लिए सरकार ने सात मई उन्नीस सौ नब्बे को राममूर्ति शिक्षा समिति उन्नीस सौ नब्बे का गठन किया गया, ठीक है, क्योंकि इसके अध्यक्ष थे राममूर्ति, इसीलिए इसको राममूर्ति शिक्षा समिति उन्नीस सौ नब्बे कहा गया। इसके बाद उन्नीस सौ बानवे में जनार्दन रेड्डी समिति का गठन किया गया, इसके भी अध्यक्ष थे जनार्दन, ठीक है, जनार्दन रेड्डी।
इन दोनों समितियों के सुझाव पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में कुछ संशोधन किए गए। इसे ही हम संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के नाम से जानते हैं। प्रमुख संशोधनों की बात करें तो सबसे पहला संशोधन ब्लैक बोर्ड योजना में किया गया था कि दो की जगह तीन कमरे और तीन अध्यापकों की व्यवस्था की जाएगी। इसके अलावा अगला संशोधन क्या था कि भविष्य में 50% महिला अध्यापिकाओं की नियुक्ति की जाए, जिससे महिला शिक्षा को जोर दिया जाए। अब भविष्य में 50% महिला अध्यापिकाओं की, क्योंकि उस समय इतनी महिला अध्यापिकाएं जो है उपलब्ध नहीं थी, तो फ्यूचर में 50% महिला अध्यापिकाओं की नियुक्ति की जाए। नेक्स्ट है, उच्च प्राथमिक स्तर पर भी ब्लैक बोर्ड योजना को शुरू किया जाए, क्योंकि शुरुआत में ब्लैक बोर्ड योजना केवल प्राथमिक स्तर के लिए थी। संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे में कहा गया कि ब्लैक बोर्ड योजना उच्च प्राथमिक स्तर के लिए भी शुरू की जाए। इसके अलावा सन 2000 तक अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा के लिए राष्ट्रीय मिशन चलाया जाए, एक जागरूकता मिशन चलाया जाए कि सन 2000 तक अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सके। ठीक है, तो ये आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी यहाँ पर समाप्त होती है। अगर आप इन नोट्स का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.